Prasar Bharati अभिलेखागार की प्रस्तुति सदाबहार सुनहरे दौर का अनमोल खजाना।
15 अगस्त 1947 की सुबह जब भारत आजादी के नए दौर में प्रवेश कर रहा था, तब तक 560 से ज्यादा रजवाड़ों का भारत में विलय किया जा चुका था। एकीकरण के एक साल तक चले इस अभियान में भारत को एक मुकम्मल राष्ट्र की शक्ल मिली। भौगोलिक और भावनात्मक तौर पर भारत को एक करने वाले हमारे पहले उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री वल्लभ भाई पटेल को सरदार नाम बारदोली की महिलाओं ने दिया था। 1928 में हुए बारदोली सत्याग्रह ने Sardar Patel को एक राष्ट्र नेता के तौर पर स्थापित किया। सरदार देश के ऐसे पहले नेता थे जिन्होंने महात्मा गांधी के सिद्धांतों पर चलते हुए भारत के किसानों को एकजुट कर इतना बड़ा आंदोलन खड़ा किया। इससे पहले 1918 में गुजरात में हुए खेड़ा सत्याग्रह ने Sardar Patel को एक किसान नेता के रूप में पहचान दी थी। Sardar Patel का व्यक्तित्व बर्फ से ढके एक ज्वालामुखी के समान था। भारत को एकजुट करने में उनके इसी व्यक्तित्व और नेतृत्व क्षमता का योगदान था। Sardar Patel एक कुशल रणनीतिकार और दूरदर्शी नेता थे। अपनी मृत्यु से लगभग एक महीने पहले पंडित नेहरू को भेजी गई एक चिट्ठी में उन्होंने लिखा था कि हमें आने वाले समय में चीन से सामना करना होगा, जो कि सच साबित हुआ। भारत की एकता और अखंडता को अक्षुण्ण रखने में Sardar Patel का नाम हमेशा के लिए याद रखा जाएगा।